दोस्तों, आज का यह वीडियो उन लोगों के लिए खास है जो अपने बढ़ते वजन को लेकर परेशान हैं और काफी उपाय के बाद भी अपने बढ़ते वजन को कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, आज की इस खास वीडियो में आपको बहुत ही इफेक्टिव घरेलू उपाय बताने वाला हूं, जिसके कुछ ही दिनों के इस्तेमाल से आपके शरीर में जमा फैट अपने आप कम होने लग जाएगा। इसके जरिए आप अपने वजन को मनचाहा कम कर सकते हो, मोटापा से छुटकारा पा सकते हो। मैं इसलिए ऐसा कह रहा हूं क्योंकि ये जो उपाय मैं आपको बताने वाला हूं ये आजमाया हुआ उपाय है। बहुत से लोगों ने इसे आजमाया है और अपना वजन कम किया है। आप भी घर पे बनाइएगा और इसका इस्तेमाल कीजिएगा। तो आइए जानते हैं इस इफेक्टिव उपाय के बारे में। दोस्तों, अब तक आपने Rudra Home Remedies को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ये वीडियो, ये जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। आपसे एक लाइक की आशा तो कर ही सकता हूँ। आइए फटाफट बनाते हैं इस रेमेडी को। इस उपाय को बनाने के लिए जो पहली चीज़ चाहिए वह है जीरा। दोस्तों, जीरा हमारे पाचन को मजबूत करने में बहुत हेल्प करता है। शरीर में चर्बी को जमने नहीं देता और जमी हुई चर्बी को तेजी से रिड्यूस करता है। ये वही जीरा है जिसे हम किचन में इस्तेमाल करते हैं, दाल को तड़का लगाते हैं या फिर जीरा राइस वगैरह बनाते हैं। अगली औषधि जो हमें लेनी है वह है अजवाइन। दोस्तों, ये जो अजवाइन है ये डाइजेशन को बेहतर करता है, मोटापा कम करता है, मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करता है और साथ-साथ में पेट में गैस, एसिडिटी, जलन की प्रॉब्लम से आराम दिलाता है। अगर आपको खाना खाने के बाद अपचन की समस्या हो, ब्लोटिंग की समस्या हो, खट्टी डकार आने की शिकायत हो, तो इसमें भी ये अजवाइन जो है बहुत ही फायदेमंद है। इसे पेट के रोगों के लिए रामबाण इलाज माना जाता है। यहाँ हम अजवाइन के अलावा अगली चीज़ जो लेंगे वह है अलसी, यानी कि फ्लैक्सीड्स। अलसी दोस्तों न्यूट्रिशन का खजाना होता है। इसमें प्रोटीन भी अच्छी खासी मात्रा में पाया जाता है। अलसी के छोटे-छोटे बीजों में भरपूर मात्रा में विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं जो आपके शरीर को पूरी तरह से हेल्दी रखने में ये मदद करते हैं। साथ ही दोस्तों अलसी में लिग्निन्स पाया जाता है जो वजन को घटाने में मदद करता है। इसमें म्यूसिलेज नाम का फाइबर भी होता है जिसकी वजह से भूख में कमी आती है, डाइजेशन बेहतर होता है, मेटाबॉलिज्म बूस्ट होता है, जिससे एक्स्ट्रा बॉडी फैट कम होता है। अलसी के बीजों में भरपूर मात्रा में ओमेगा थ्री फैटी एसिड भी होते हैं जो शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद माने जाते हैं। अलसी डाइजेशन को ठीक कर वजन को कम करने के साथ साथ आपके आंखों के लिए, बालों के लिए, स्किन के लिए बहुत अच्छी होती है। आप अलसी को रेगुलर ऐसे भी डाइट में शामिल कर सकते हो। तो यहाँ हमें क्या करना है, दो चम्मच की मात्रा में जीरा लेना है, दो चम्मच की मात्रा में अलसी लेना है और दो चम्मच की मात्रा में अजवाइन लेना है। इसके अलावा हम एक और औषधि ऐड करेंगे, वह है सौंफ। सौंफ दोस्तों बॉडी को डिटॉक्स करता है, डाइजेशन को बेहतर करता है और साथ ही दोस्तों इससे मेटाबॉलिज्म बूस्ट होता है। तो यहाँ पर हम सौंफ को भी दो चम्मच की मात्रा में लेंगे। ये चारों ही औषधियाँ जो है आपके वजन को कम करने के साथ साथ ओवरऑल हेल्थ के लिए बेनिफिशियल होंगे, तो इसे बेफिक्र होकर इस्तेमाल कीजिएगा। चलिए इसे तैयार करते हैं। सबसे पहले अलसी को तवे पर एक मिनट के लिए ड्राई रोस्ट कर लेंगे।
फिर इसी तवे में हम जीरा और अजवाइन ऐड कर देंगे और इन्हें भी लगभग एक से डेढ़ मिनट तक भून लेंगे। एक बात का ध्यान रखना है, गैस के फ्लेम को लो ही रखना है, तेज नहीं करना है। ये बीज जलने नहीं चाहिए, नहीं तो आपको इसके फ़ायदे नहीं मिलेंगे। देखिए, मैंने इन्हें अच्छे से भून लिया है। अब हम एक ग्राइंडर जार लेंगे, इसमें भुने हुए बीजों के साथ सौंफ को ऐड कर लेंगे और पीस लेंगे। सौंफ हमें ऐसे ही यूज करना है। सौंफ को भून कर लेने से दोस्तों इसके पूरे फायदे नहीं मिलते, तो आपको कच्चा ही इस्तेमाल करना है और इस तरह से पाउडर तैयार कर लेना है। दोस्तों, ये मैजिकल फैट लॉस पाउडर है। हजारों लोगों ने इससे अपना वेट लूज किया है। आप भी इस तरह घर पर बनाकर यूज कीजिएगा, जबरदस्त फायदा मिलता है। तो चलिए जानते हैं इसे लेना कैसे है। लेकिन इससे पहले दोस्तों मैं आपको दो से तीन बातें बताऊंगा जिसका आपको ध्यान रखना आवश्यक है। अगर आपको फास्ट रिजल्ट चाहिए तो इसे फॉलो जरूर करना। वजन कम करने के लिए सबसे पहले आपको अपने पानी के इंटेक को सुधारना होगा। दिन भर में कम से कम चार लीटर पानी पीना आवश्यक है। इससे आपका शरीर की गंदगी बाहर निकलेगी, वाटर रिटेंशन की समस्या खत्म होगी और पाचन क्रिया सुधरेगी। दूसरी बात, चीनी से दूरी बनाएं। जी हाँ, मीठी चीज़ें खाना बिल्कुल अवॉइड कर दें। तीसरी बात ध्यान रखिएगा, प्रोटीन का सेवन बढ़ाना होगा। हाई प्रोटीन डाइट लेने से आपका मेटाबॉलिज्म बढ़ता है, पेट भरा होने का एहसास देर तक बना रहता है और शरीर को भरपूर एनर्जी भी मिलती है। प्रॉपर प्रोटीन लेंगे तो इससे आपका ट्राइग्लिसराइड, ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहेगा और मोटापा भी तेजी से कम होता है। तो प्रोटीन के लिए क्या कर सकते हैं, अगर आप अंडे खाते हो तो दो से तीन वाइट एग खाना शुरू कर दीजिए, या फिर सुबह आप ओट्स वगैरह खाना शुरू कर दीजिए। आप स्प्राउट्स वगैरह भी खा सकते हैं, या फिर खाने में दाल और सब्जी की मात्रा को बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा सबसे महत्वपूर्ण बात, खाने को धीरे-धीरे चबा कर खाया करें। जी हाँ, कई रिसर्च में इस बात का खुलासा हुआ है कि अगर हम अपने भोजन को धीरे-धीरे देर तक चबा कर खाते हैं तो इससे पेट भरा होने का एहसास होता है। आप अपने खाने के दौरान प्रत्येक निवाले का स्वाद लें और जानबूझकर इसे देर तक चबाते रहें। खाना तभी निगले जब खाना पूरी तरह से चबा लिया जाए। दरअसल धीरे-धीरे भोजन करने से न केवल हम अपने भोजन का ज़्यादा आनंद ले पाते हैं, बल्कि हमें तृप्ति के बेहतर संकेत भी मिलते हैं। इस तरह से कम भोजन से ही आपका पेट अच्छे से भरा हुआ महसूस होगा। तो इन बातों का विशेष ध्यान रखिएगा और साथ में इस पाउडर को लेना शुरू कीजिए और आज से शुरू कीजिए। कैसे लेना है मैं आपको बताता हूँ। रोजाना इस पाउडर का दिन में दो बार गुनगुने पानी के साथ लेना है। गर्मी के मौसम में ले रहे हों तो नॉर्मल पानी के साथ लीजिएगा और ठंड के मौसम में ले रहे हों तो गुनगुने पानी के साथ लीजिएगा। सुबह नाश्ता करने से आधे घंटे पहले आपको एक चम्मच की मात्रा में लेना है, लगभग पाँच से सात ग्राम की मात्रा में, और रात को खाना खाने के आधे घंटे के बाद भी आपको एक चम्मच की मात्रा में एक गिलास गुनगुने पानी के साथ या फिर नॉर्मल पानी के साथ लेना है। ऐसा आप करेंगे तो इससे आपका मेटाबॉलिज्म फास्ट होगा, इम्यूनिटी मजबूत होगा, आपके पेट की सारी प्रॉब्लम्स दूर हो जाएंगी।
शरीर में जमी चर्बी धीरे धीरे रिड्यूस होने लगेगा, जिससे वजन अपने आप कम होगा और साथ ही आपका पूरा शरीर डिटॉक्स हो जाएगा। आज इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट करके बताइएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, परिवार के सदस्यों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। मिलता हूं अगले वीडियो में। धन्यवाद।